So lately Russians are really surprising us with their movies, चाहे स्पेशल इफेक्ट्स हो या वीएफएक्स हो, हमें हर तरीके से इंप्रेस करने की कोशिश की जा रही है। लेटली मैंने रशियन कोमा मूवी को रिव्यू किया था, जिसे आप यहां पर क्लिक करके देख सकते हैं, जहां पर हमें इंसेप्शन मूवी की तरह एक्शन देखने को मिला था। सो, अगर आपने वो मूवी अभी तक नहीं देखी है तो don't forget to check it out.
Subscribe कीजिए FeatFlix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Sputnik, Sputnik जिस भी तरह से इसे प्रोनाउंस किया जाता है, ये एक रशियन Sci-Fi Movie है जिसे डायरेक्ट किया है Egor Abramenko ने, जो कि मुझे नहीं लगता मैंने बराबर प्रोनाउंस किया है। So I am so sorry अगर मैं रशियन नेम्स की माँ बहन कर दूँ तो। जिनकी अगेन ये डायरेक्शनल डेब्यू मूवी है और कहना पड़ेगा डायरेक्शन इस मूवी की लाजवाब है। चलिए रिव्यू में जाने से पहले जान लेते हैं कि स्पुतनिक या स्पुतनिक का मतलब क्या है। रशियन में स्पुतनिक का मतलब है बेटर हाफ या कंपेनियन, या ये कह सकते हैं साथ ही। ये नाम बेसिकली रशियन सैटेलाइट्स को दिया जाता है। जब भी कोई भी रशियन सैटेलाइट लॉन्च की जाती है तो उसे स्पुतनिक 1, 2, 3 एक्सेट्रा ऐसे नाम दिया जाता है। और क्योंकि एक एस्ट्रोनॉट के बारे में है जो कि you know बाहर जाके स्पेस में फिर वापस आते हैं, मे बी that's why इस मूवी का नाम स्पुतनिक है। I mean like ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से अमेरिकन अपने सारे मिशंस को नाम देते हैं Apollo 7, 8, 11, 12 etcetera. Movie की स्टोरी फोकस करती है अराउंड 1983 में, जहां पर टाटियाना नाम की एक डॉक्टर को रशियन मिलिट्री रिक्रूट करती है ताकि वो एक कॉस्मोनॉट, एक एस्ट्रोनॉट की जांच कर सके जो कि हाल ही में एक स्पेस मिशन से लौटे हैं और बड़े ही रहस्यमय तरीके से एक दुर्घटना से बचे हैं। वो भी इसीलिए क्योंकि उनके अंदर किसी तरीके का एलियन लाइफ है। अब तातियाना को पता लगाना है कि ये एलियन लाइफ फोर्स क्या है, कैसे आया, क्या चाहता है और ये इस एस्ट्रोनॉट के अंदर क्यों है और कैसे इस एलियन को इनके बॉडी से बाहर निकाला जाए। बट मूवी की स्टोरी यहाँ पर खत्म नहीं होती, आगे जाके मूवी में काफी ट्विस्ट एंड टर्न्स हम देखते हैं जैसे एक्सप्लोर करती है ये मूवी। बेहतरीन मूवी है ये, जिसका नाम है स्पुतनिक या स्पुतनिक।
Бегите.
First things first, अगर आपने एलियंस मूवी देखी है, प्रीडेटर्स मूवी देखी है, एलियंस वर्सेस प्रीडेटर्स मूवी देखी है, लाइफ मूवी देखी है जो कि सब एलियन लाइफ फॉर्म पर बेस्ड है, तो आपको ये मूवी जरूर देखनी चाहिए, आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। सबसे बेहतरीन बात इस मूवी की है कि स्पेशल इफेक्ट्स अमेजिंग है। एक पल के लिए भी आपको ऐसा नहीं लगता कि you know what this thing is fake और that thing is fake. और इतने ही नहीं, जिस तरीके से हमें जब एलियंस मूवी से हम मिले थे, प्रीडेटर्स मूवी से मिले थे, प्रीडेटर्स को देखा था, एलियन मूवी में एलियंस को देखा था, लाइफ मूवी में हमने एक अलग ही तरीके के ऑर्गेनिज्म को देखा था। तो जब भी हम कोई नया एलियन फॉर्म देखते हैं, कुछ अजीबो गरीब तरीके का दिखने वाला, so we really get attracted towards it. और ये मूवी वही करती है, हमें एक अजीब तरीके से दिखने वाला एलियन फॉर्म दिखाती है जिसे देखते ही हमारा इंटरेस्ट बढ़ जाता है कि यार ये एलियन क्या क्या कर सकता है। और इतने ही नहीं, मूवी के स्टार्टिंग में कुछ ऐसा दिखा दिया जाता है इस एलियन लाइफ फॉर्म के बारे में कि मतलब ये कैसे आया यहाँ पर, किस तरीके से ये एक बंदे के साथ में है, कैसे कैसे है, डिटेल में नहीं जाऊंगा मैं वरना स्पॉइलर हो जाएगा। वो जब रिवील होता है मूवी में वो देखने लायक और बड़ा इंटरेस्टिंग था। एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी मूवी में वो ये कि पहली ये मूवी थी जो एलियन के बारे में थी, Sci-Fi मूवी थी, बट ये सिर्फ एलियन या साइंस फिक्शन के ऊपर फोकस नहीं करती, ये मूवी इसमें रहने वाले लीड कैरेक्टर्स के ऊपर भी फोकस करती है। फॉर एग्जाम्पल इस मूवी की लीड कैरेक्टर टाटियाना, ये इतनी सख्त क्यों है और क्यों रिस्क लेना पसंद करती है, ये बखूबी मूवी एक्सप्लेन करती है। और वहीं पर दूसरी ओर वैलरी, वो जो भी करते हैं मूवी में क्यों करते हैं वो भी बराबर दिखाया जाता है हमें। और मूवी में ढेर सारी चीजें हैं जो कि आपको एक पल के लिए ऐसा लगेगा कि you know what, ये तो ऑब्वियस है, ऐसा चल रहा है, बट बहुत सारे थ्रिलर्स, यानी कि मूवी सिर्फ साइंस फिक्शन के बारे में नहीं है, इसमें थ्रिल है, सस्पेंस है और एंडिंग में काफी अच्छा ट्विस्ट भी है। हाँ, मगर अफसोस आपको तब होगा जब ये मूवी खत्म होगी, मूवी एक क्लियर मैसेज दे देती है कि इसका सेकंड पार्ट नहीं आएगा। ये मूवी दो घंटे की है बट ट्रस्ट मी आपको पता ही नहीं चलेगा कि दो घंटा कब खत्म हो जाता है। सो, अगर आप लिटरली एक बेहतरीन Sci-Fi एलियन मूवी देखना चाहते हैं, जो कि काफी टाइम हो गया मुझे देखकर, तो डेफिनेटली ये मूवी आपको इंप्रेस करेगी और अमेज करेगी। इसलिए इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं इस मूवी को रेट करूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू रशियन मूवी स्पुतनिक एक स्पुतनिक का। अगर आपको हमारे ऐसे movie reviews, series reviews, Netflix, Amazon, Hotstar, Alt Balaji, YouTube Premium etcetera offers अगर पसंद आते हैं और ऐसे ही ऑफर्स से अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो क्या करना है आपको, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। स्टे होम, स्टे सेफ। तुम दोनों पिटने वाले हो मेरे से।